बिहार में डबल मीनिंग अश्लील और जाति सूचक भोजपुरी गानों पर सख्ती हो गई है। जी हाँ, आप भी अश्लील भोजपुरी गाने सुनना और देखना पसंद करते हैं तो आपको सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि अब श्रोता के साथ साथ सोशल मीडिया पर अश्लील और भड़काऊ भोजपुरी गाने अपलोड करने वालों पर भी कार्रवाई की जाएगी। ये हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि बिहार पुलिस मुख्यालय की ओर से सभी जिलों के डीएम, एसएसपी और एसपी को ये निर्देश जारी कर दिए गए हैं कि महिलाएं और छोटी जाति के लोगों को ठेस पहुंचाने वाले गाने पर भी अब पुलिस की नजर होगी। यानी अगर आप ये सोच रखे हैं कि होली में डीजे पर अश्लील गाने बजाकर खूब डांस करेंगे और होली खेलेंगे तो आपको सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि होली जैसे त्योहारों पर बिहार पुलिस मुख्यालय की ओर से गुरुवार को बिहार के सभी जिलों में सतर्कता बरतने के निर्देश दिए गए हैं। और इस निर्देश में क्या-क्या कहा गया है ये हम आपको आगे की वीडियो में विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Jhamajham Bhojpuri. आजकल यूट्यूब पर कुछ ऐसे ऐसे भोजपुरी गाने वायरल हो रहे हैं जिनमें द्व्यर्थी जाति सूचक, महिला विरोधी और अनुसूचित जाति विरोधी शब्दों और भाषा का तेजी से इस्तेमाल हो रहा है और ऐसे गानों से समाज पर बहुत गंदा प्रभाव पड़ रहा है। कई बार तो ऐसे गानों की वजह से गांव में लड़ाई भी हो जाती है। इसके पीछे कारण होता है कि ऐसे गायक अपने गाने में किसी जाति का महिमा मंडन करते हैं और दूसरे जाति को नीचा दिखाने का मौका नहीं छोड़ते हैं। ऐसे में माहौल बिगड़ने की आशंका ज्यादा हो जाती है। भोजपुर और सिवान में बीते 11 फरवरी को इस तरह के गानों के खिलाफ विशेष सतर्कता बरतने के निर्देश दिए गए थे, लेकिन देखा जा रहा है कि ये प्रवृत्ति कम होने के बजाय धीरे-धीरे और बढ़ती जा रही है। ऐसी घटनाओं को ध्यान में रखते हुए पुलिस मुख्यालय की ओर से कहा गया है कि होली जैसे त्योहारों को देखते हुए इस तरह के अश्लील और द्व्यर्थी गानों पर खास सतर्कता बरती जाए। तो अगर आप भोजपुरी दर्शक या श्रोता हैं या अगर आप भोजपुरी आर्टिस्ट हैं, भोजपुरी कलाकार हैं, तो ये खबर आपके लिए भी है, क्योंकि ऐसे गाने अपलोड करने वालों के खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई की जाएगी। बिहार में महाशिवरात्रि और होली पर अश्लील और जाति सूचक गाने बजाने वालों के खिलाफ बिहार पुलिस सख्त कार्रवाई करेगी। बिहार पुलिस की ओर से इसके लिए फरमान भी जारी कर दिया गया है। बिहार पुलिस की विशेष शाखा के पुलिस अधीक्षक द्वारा राज्य के सभी डीएम एवं एसपी को पत्र भेजकर इन अश्लील भोजपुरी गीतों के कारण उत्पन्न हो रहे समस्याओं से अवगत कराकर इससे निपटने के लिए कहा गया है। वहीं जेएस गंगवार ने शुक्रवार को राज्य के सभी लोगों से समाज में सद्भावना बनाए रखने की अपील की है। उन्होंने कहा है कि अश्लीलता सभी समाज के लिए सही नहीं है। गीत संगीत या पब्लिक के बीच जो लोग ऐसे गाने बजाते हैं या गाते हैं या उनको अपलोड करते हैं, जो गाने लोगों की भावनाओं को ठेस पहुंचाती है या उत्तेजित करती है या किसी वर्ग विशेष के लोगों को ठेस पहुंचाती है, ऐसे गानों के रूप में अश्लीलता परोसने का काम करती है, तो ऐसे लोगों के ऊपर नियम कानून के साथ कार्रवाई की जाएगी। दरअसल पिछले कुछ सालों में कई ऐसे भोजपुरी गाने सुनने को मिले हैं जिसमें जाति सूचक शब्दों का प्रयोग गायक अपनी जाति की श्रेष्ठता साबित करने के लिए गाते हैं। वहीं कुछ गानों में दूसरे छोटी जातों को नीचा दिखाने के लिए जाति सूचक शब्दों का या अश्लील भरे बोल यूज़ करते हैं। इस कारण कई बार न सिर्फ़ सामाजिक तनाव बढ़ता है, सिवान ज़िले में अभी कुछ दिन पहले ही ऐसा कुछ हुआ था जिसमें ऐसे गानों की वजह से मामला लड़ाई तक पहुँच गया था। इसलिए विशेष शाखा के एसपी ने 15 फरवरी 2023 को सभी जिलों को पत्र जारी किया है। पत्र में एसपी ने कहा है कि इन अश्लील भोजपुरी गीतों के माध्यम से गायकों के द्वारा महिलाओं का अपमान किया जाता है। इन भोजपुरी गीतों के संवाद व्यर्थी होते हैं। ऐसे गानों में जाति विशेष का ज़िक्र करके भी उन्हें अपमानित किया जाता है। ये सच है कि कुछ गायकों द्वारा भोजपुरी गीतों से अनुसूचित जाति की गरिमा को भी ठेस जानबूझकर पहुँचाया जाता है। ऐसे गायक अपने गीतों के माध्यम से कई जाति का महिमा मंडन करते हैं, बखान करते हैं, तो किसी छोटी जाति को नीचा दिखाने से बाज नहीं आते हैं। इस तरह के गीतों से सामाजिक सद्भाव भी बिगड़ने लगती है और कई बार तो बिगड़ भी जाती है। और यदि आप अंतरा सिंह प्रियंका का ढोड़ी वाला गाना सुनते हैं, अगर आप खेसारी लाल यादव का चोली वाला गाना सुनते हैं और चंदन चंचल का ढोड़ी चटना वाला गाना सुनते हैं, तो ये खबर विशेष रूप से आपके लिए है। इसको आसान भाषा में समझाया जाए तो अगर आप ढोड़ी प्रेमी हैं, चोली प्रेमी हैं, कुर्ती प्रेमी हैं, साया प्रेमी हैं, पिचकारी प्रेमी हैं, तो आप कान खोलकर अच्छे से सुन लीजिए कि यदि आप होली में ऐसे गाने सुनते हैं या किसी को सुनाते हैं, या आप यदि भोजपुरी आर्टिस्ट हैं, टुटपुंजिया कलाकार हैं, तो ऐसे गाने को यूट्यूब पर ये सोचकर अपलोड करते हैं कि ऐसे ऐसे निर्देश तो हर साल आते रहते हैं, ऐसे निर्देशों का क्या है, सब पहले की तरह नॉर्मल हो जाता है। तो इस बार ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इस बार किसी ने पुलिस को फोन करके महिला विरोधी गाने या फिर जाति सूचक गाने पर गलती से भी आपत्ति जताया, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, आपके खिलाफ तुरंत स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा। या फिर किसी ने ऐसे गाने बजाकर बिहार पुलिस को चैलेंज करने का भी सोचा तो उसकी खैर नहीं रहेगी, फिर आपको सलाखों के पीछे जाना पड़ेगा और हो सकता है जेल का रोटी खाना पड़ेगा। तो ये बिहार पुलिस की ओर से जारी किए गई वो निर्देश था जो मुझे लगा कि आप तक पहुंचाना बहुत जरूरी है, क्योंकि जो लोग ऐसे गाने सुनते हैं, बजाते हैं, देखते हैं, लिखते हैं, अपलोड करते हैं, वो लोग विशेष रूप से सावधान हो जाए। साथ ही जिनको इस प्रकार के गानों से दिक्कत होती है उनको भी ये पता चल सके कि ऐसे गानों के खिलाफ आपको क्या एक्शन लेना है। बाकी आपको ये नई जानकारी कैसी लगी, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।